स्रीकिष्ण कहते हैं कि किसी भी मनुस्य के जीवन में अलस्य से बड़ा कोई सत्रो और परिस्रम से बड़ा कोई मित्र नहीं होता है। अलस्य जहां उसे जीवन में पीछी की ओर धकेलता है तो वहें परिस्रम उसे जीवन में आगी की ओर ले जाता है। आलस्य हमें साब वैक्ति की सबलता में बाधल बनता है। कहा भी गया है अरसस्य कुतो विद्या, आविद्यस्य कुतो धनम, अधनस्य कुतो मित्रम, आमित्रस्य कुता सुखम। कहने का दातपर यही है, कि आलसी वैक्ति को विद्या नहीं प्राप्त होती है, और जिनके पास विद्या नहीं होती है, वो कभी धन नहीं कमा पाता है, और जिसके पास धन नहीं होता है, उसका कोई मित्र नहीं होता है, और जिसके मित्र नहीं होती है, वह जीवन का कोई और समय अकारन ही गवा देते हैं अलस्य से हमेशा साथान रहें क्योंकि यदि आप उसे आज का दिन देते हैं तो वह आपके कल का दिन चुरा लेता है हमेशा बैठा ही रहता है जबकि कर्म के लिए उठखड़ा होने वाले वेख्ति का भाग भी उसकी उन्नती के लिए उठखड़ा होता है कल करे सु आज कर, आज करे सु अब, बल में परले होएगी, बहुरी करेगा का ये दुआ तो आपने जरूर सुना होगा, लेकिन क्या आपने इस पर अमल किया है हमें से जायतार लोग किसी भी काम या नहीं, सुरुआत को हमेसा कल पर टाल देते मैं कल सुबह उठकर बढ़ाय कर लूँगा, मैं कल से वेयाम जरूर करूँगा, कल से समय पर उठूँगा, कल से मैं कुछ बुरा नहीं बुरूँगा, कल से मैं अपनी बीटी के ये समय जरूर निकालूँगा, लेकिन कल के बोरों से खुद से किये ये हुआ दे, हम कभी बु क्योंकि ऐसा ही हाल आलसी लोगों का भी है। ये हर काम को कल के भरों से छोड़ देते हैं। हर घरी हर पल जीवन में बदला होते रहते हैं। ऐसे में कल क्या होगा किसी को नहीं पता। तो फिर आप अंजाने कल के भरों से क्यों बैठे रहते हैं। आपने अपनी बेटी से वादा किया कि कल से आप उसके साथ ज़्याद़ वक्त विताएंगे लेकिन क्या आपको अचानक किसी ज़रूई काम में जाना पड़ा और अपना वादा नहीं निभा पाए इससे आपकी बेटी का दिल तूट जाएगा इसलिए कल के बहरों से कोई काम सोरने से बहतर है कि आप उसकी सुरुवात आज सही करने की कोशिस करें पिर याप अपने लक्ष में कामयाब होना चाहते है तो कल का इंतजार किये बिना खुद से कह मैं ये काम आज अभी से सुरू कर रहा हूँ लेकिन मानिये आपका ये द्रेड संकल्प आपको अपने मकसद में सफलता जरूर दिलाएगा इंतजार करने वाले को उतना ही मिलता है जो कोशिस करने वाले छोड़ देते हैं हमें सफलता पाने के लिए जीवन में आगे बढ़ते रहना होगा आलत से छोड़कर हमें कुछ ऐसा करना होगा जो हमारे योकिता को बढ़ा सकी निरंतर अभ्यास करते रहना होगा एक बार की बात है एक बाज के दो बच्ची थी दोनों बच्ची बड़े हो रहे थे लेकिन उड़ना नहीं सीख पा रहे थी रोजाना उनके पिता दोनों को अपनी पीट पर बिठा कर जंकल में ले जाता जहां दिन वर दोनों बच्चे डाना चोकते रहते साम को फिर पिता उन्हें अपनी पीट पर बिठा कर वापस कर ले आता रोजाना ये कर्म चलता रहा बाज के बच्चों ने भी ये सोच लिया कि जब पिता हमें ले जाते हैं और ले आते हैं तो फिर हमें उड़ने के लिए प्रयास करने की ज़रत क्या है विर बाज ने बच्चों की इस मंसा को जान लिया वो जान चुका था कि दोनों बच्चे आलसी हो गए पर मेहनत करना नहीं चाहती अगले दिन पिता ने दोनों बच्चों को अपनी पीट कर बिठाया और अकास में ले उड़ा उचाई पर पहुंचने पर अचानक पिता ने दोनों बच्चों को अपनी पेट से गिरा दिया खुद को मुसीबत में देख दोनों बच्चों ने पंक फरफराना शुरू कर दिया और उरान भरने लगे साम को घर पहुंच कर दोनों बच्चों ने अपने माता को इस बारे में बताया तो माता ने दोनों बच्चों को समझाया कि जो लोग अपने आप नहीं सीखते उन्हें ऐसे ही सिखाया जाता है बच्चों को अपनी मा की बात समझ में आगी इसके बाद वह आलस से छोड़ उची उड़ान भरना सीखने लगे दोस्तों जो व्यक्ति आँसी होता है उसका ना तो वर्तमान होता है ना ही भविस ऐसे व्यक्ति जीवन में कुछ भी नहीं कर पाता है दरसल आलस मनुस्य का सबसे बड़ा सत्रू होता है अगर किसी व्यक्ति में आलस बढ़ा है तो वो अपने जीवन को बरबाद भी कर सकता है वो ना तो अपने जीवन की कोई कीमत समझता है और ना ही किसी कारी को उसके नजर में दोनों ही चीजों की कोई एहमित नहीं होती है ऐसा इसलिए है क्योंकि वो आलस की चपेट में होता है यदि हम अपने जीवन में सफल होने की काम ना करते हैं तो सबसे पहले अपने दिमाग को उसके लिए तैयार करना होगा जीवन में सफल होने का सबसे बड़ा कारण ये होता है आप सफलता के बारे में क्या सुचते हैं यदि कोई भी आदम अपने आपको बिना कुछ किये हुए है पहले ही अपने आपको असफल मान ले तो वो पोड़ी जिंदगी में कभी भी सफल नहीं हो पाए क्योंकि वो सफल होने के लिए नहीं सोचते बलकि सफलता से ज़्याद असफलता के बारे में सोचते इसलिए जिंदगी सफल होने के लिए अपने सबसे पहले अपने सोच को सफल होने की जवाद है सफलता हसल करने के रास्ते में सबसे बड़े चुनोती नाकारात्मक विचारों और कारियों से चुकारा पाना है सकारात्मक सोच विक्सित करना और इसके साथ साथ बीच में सफलताओं के बाद भी उठ खड़े होकर आगे बढ़ने की भाबना रखना जरूरी है सफलता पाने के लिए अपने मन को समझा कर असफलताओं आलोजनाओं का डट कर सामना करना चाहिए यदि एक पार समय चलागी और आपने उसका सही उप्योग नहीं किया तो समझ लिजिए आपको बाद में बड़े अफसोस के साथ ये कहना पड़ेगा की कास मैंने उस समय को बर्बाद ना किया होताओं तो आज मैं कुछ और होता है यदि एक बार समय चला जाता तो फिर अपसोस के अलाबा और कुछ बाकी नहीं रहता है। समय आपकी जिंदिगी का सबसे कीमती दोफ़ा है जो भगवान में सभी को समान रूप से दिया है। अब यह आपके उपर है कि आप उसका उपयोग कैसे करते हैं। द्यान देने वाली बात यह है कि समय का हरपल आपके लिए का अफसर है। और इस अफसर का फाइदा उठाकर आप कुछ भी हासिल कर सकते। यदि आप हरपल का सही उपयोग कर पाते हैं तो आपको सफलता की उचाईयों को छूने से कोई नहीं रोख सकता। लेकिन यदि आप नदी की तरह बहते हुए समय का उपयोग नहीं कर पाई। तो एक समय ऐसा आएगा जब आपको ना चाहकर भी यह कहना पड़ेगा कि कास मैंने उस समय वो काम कर लिया होता। कास मैं अपने जीवन के परती उस समय सचेत होता। यदि आपके पास किसी काम में सफल होने का कुछ भी समय और बागी बचा है। तो तुरंट समल जाएगे। मौका अभी भी आपके हाथ में बस मैनत कुछ जादा करनी होगी। अगर कोई बेखती आपसे चलता है ते उसकी बुरी आदत नहीं है। बलकि आपके काविलियत है जो उसे एक काम करने पर मजबूर करती है। सम्मान हमेशा समय और स्थितिका होता है पर इंसान उसे अपना समझ लेता है। अंधेरे को अटाने में वक्त भरवात मत कीजिए। बलकि दिये को जलाने में वक्त लगाईए। दूसरों को नीचा दिखाने में नहीं, खुद को उचा उठाने में वक्त लगाईए। हर किसी के अंदर अपनी ताकत और अपनी कमजोडी होती है। मचली जंगल में नहीं दोर सकता। और सेर पानी में राजा नहीं बन सकता। इसलिए एहमयत सभी को देनी चाहिए। जरूरी नहीं है कि जिनमें सांसे नहीं है वो ही मुड़ता है। जिनमें इंसानियत नहीं वो कौन सा जिनता है। जिस मित्र की आपके दुस्मनों के साथ बैठा को। उस मित्र से सदैप साफधान रहना चाहिए। बोरी संगत में रहने से तो अकेला रहना बहता है। खुश रहना सीखी, वाकि सब तो चलता रहेगा। कोई अपना बिछडता रहेगा और कोई पराया मिलता रहेगा। सिमेंट से भी एक सीख मिलती है। जोड़ने के लिए नर्म होना चरूँगी है। और जोड़े रखने के लिए सक्त होना जवाब आलस करते हैं तो सब कुछ मुस्किल लगता है लेकिन जवाब महनत करते हैं तो सब कुछ आसान लगता है एक समय की बात है एक गाउं में एक छोटा सा गुरू को था वहाँ सबी सिस्थे गुरू जी के मार दरसन में पढ़ा करते थे उन सबी बच्चों में एक वित्यार थी बहुत आलसी प्रवर्दी का था क्योंकि वह हर बार आज के काम को कल पर तो कल के काम को परसों पर ठाल देते गुरू जी उसकी इस गंदी आदत से बेहत वहिसान थे इस कारण गुरू जी ने काफ़ी सोच विचार कर उसे कैसे समझाया जाए इसके लिए एक रन्नीती बनाए अगली दिन गुरू जी ने कहा जि मैं तुमें ये काला पत्थर वेने जा रहा हूं इसे तुम किसी भी लोही की चीज पर विजोगे तो वो सुने की बन जाएगी लेकिन तुमारे पास कल सुरियास तक का ही समय है सुरियास के बाद ये पत्थर काम करना बंद कर देगा और मैं तुम से ये पत्थर वापस ले लूँगा इतना कहकर गुरुजी वहां से चले जाते आलसे सिस्सी बहुत खुश होता है और मानी मन वो नई चीजों को फरिदने के बारे में सोचता रहता है और मानी मन बढ़वराता रहता है मैं सुने का ये करूँगा है और वो करूँगा आलसे सिस्सी ने बहुत सारे खुआप तो बूल ले थे लेकिन उन्हें पुरा करने के लिए प्रयास नहीं कर रहा था आलसे सिस्सी ने सोचा अभी तो मेरे पास बहुत समय है इसलिए अभी थोड़ी देर सोचाता हूँ नीन में भी वो आलसी सिसी बहुती बड़े बड़े सपने देख रहा होता है और बस सोचता ही रहता है आलसी सिसी को सोचते सोचते पूरा एक दिन बीच जाता है और वो आलसी सिसी अभी भी सोची रहा होता है वो बड़वराता है कि अभी तो मेरे पास पूरी साम परी है मैं इन सभी अपने सपनों को बहुत ही जल्द पूरा कर लोगा इसलिए अभी थोड़ा आराम कर लेता है और फिर जब उठोंगा तब ही इन सपनों को भी पूरा कर लोगा जब नीन से वो उठता है तो दोपहर हो जाती और फिर वो दोपहर का खाना काने लग जाता है और जब वो आलसे से से घड़ी की तरफ देखता है तो सोचता अभी तो पुरे चार गंदे बचे सुर्यास थोने में इतनी देर तक मैं क्या करूँगा इसलिए थोड़ी देर आराम ही कर लेता है आलसे से से साम को नीन से उठता है और घड़ी को देखकर दोरा दोरा बहार भागता है और लोही की चीज़ ढूनने में लग जाता है लेकिन रास्ते में गुरूजी उसे मिल जाते है और उसे वो पत्ति वापस ले लेते हैं और बोलते हैं अब तुपहरा समय समात हुआ अब साम हो चुकी है उस सुर्यास्त भी हो गया है भालसे सिस्री को पस्तावा होता है और उसे समय के महत्तों का एसास होता है दोस्तों हमारा भी यही आगा हम भी आज के काम को कल पर तो कल के कामों को परसू पटालते रहते जिसके कारण वो काम कभी भी नहीं हो पाता इसलिए तो कहा गया है कल कभी नहीं आदा जो करना है आज ही करो हमें काम को कल पर नहीं टालना चाहिए जितने भी सफल लोग इस धर्ती पर हुए हैं, उन्होंने समय का सदोपयोग किया है, इसलिए वो सफल हुए है, अगर हमें भी सफल बनना है, तो हमें आज में जीना होगा, दोस्तों, इस वीडियो में बस दता है, मिलते हैं अगले वीडियो में अपना ख्याल रखेगा, जै एसने किस्वा